क्या आप जानते हैं सत्यमेव जयते का राष्ट्रीय चिन्ह का पहला संस्करण सोने की स्याही से बनाया गया था, जिसकी चमक आज भी 77 सालों बाद भी कायम है। स्वतंत्रता दिवस पर आज आपको संविधान की प्रथम प्रति के मुख्य पृष्ठ पर अंकित राष्ट्रीय चिन्ह की अंदरूनी कहानी सुनाते हैं। देखिए ये खास बातचीत।
मौका है हमारे तिरंगे की कहानी को याद करने का और मौका है जानने समझने की संविधान की कहानी को भी। आज स्वतंत्रता दिवस पर हम आपको लिए चलते हैं नेशनल एम्बलम की कहानी समझाने के लिए। हमारे साथ स्वर्गीय दीनानाथ भार्गव जी की बहू हैं सापेक्षा भार्गव जी, जिन्होंने इस कहानी को कई सालों से सुना है और बहुत करीब से अपने दिल जान से लगा करके इस चिन्ह को रखा है और बहुत ही इसको बहुत अनुपम वो मानती हैं अपने जीवन का, क्योंकि उनके जो स्वर्गीय ससुर हैं उनके हाथों से जो है इसका निर्माण हुआ था। सापेक्षा मैम, मैं जानना चाहूँगा कि पूरी कहानी आप हमारे दर्शकों को बताएं कि कैसे ये एम्बलम उन्होंने तैयार किया था और कैसे आज के युवाओं को इस, उनसे सीख लेने की भी ज़रूरत है।
Thank you.
जी।
देखिए, ये जो एनवेलम है, जो बनाया गया एनवेलम, ये गोल्डन लीव्स की इंक से बनाया गया है।
ओके।
ये भी बाहर से ही आई थी, विदेश से। इसका जो पेपर है वो भी बाहर से ही बुलवाया गया और जो ब्रशेज़ यूज़ हुए हैं वो भी बाहर के हैं। इसके अंदर मेन ये दर्शाया गया है कि वैसे तो ये चार शेर हैं, पर अगर आप जिस भी साइड से देखेंगे आपको तीन ही दिखाई देंगे। सामने जो इसमें दिखाया है नर है, मादा और उनके शावक को दिखाया गया है। एक इसमें नीचे अश्व को भी दिखाया है और बैल को दिखाया गया है। ये जो एनवेलम है ये पापा ने बनाया था ज़ू में, कैलकाटा की ज़ू में स्टडी करके तीन से चार महीने उन्होंने इसके ऊपर थोरो स्टडी करी थी, तब ये एनवेलम उन्होंने तैयार किया था।
आज स्वतंत्रता दिवस है, क्या संदेश आप आज के युवाओं को देना चाहेंगे जो कि सोशल मीडिया में और इंटरनेट की तरंगों पर दिन रात जो है खोजते रहते हैं? ये भी एक खोज है, भारत की एक अनुपम खोज है जिसको एम्बलम के रूप में सत्यमेव जयते के संदेश के साथ हम जानते हैं। आपका क्या मैसेज?
नहीं, देखिए, आजकल वाकई में सोशल मीडिया पे काफ़ी इन्फ्लुएंसर्स बहुत आगे बढ़ रहे हैं, चाहे वो इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। हाँ, वो अच्छा कर रहे हैं, सब कुछ अच्छा है, लेकिन उसके साथ में इसे नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि ये सत्यमेव जयते कोई एनवलम दर्शाता है। उन सभी यु, युवाओं से मेरा ये निवेदन है, जो भी कुछ करें बहुत अच्छा करें, अपनी एक लिमिट्स में रह करके कृपया करके पुरानी चीज़ों को भी याद रखें। ये नहीं है कि उन सबको भुला करके वो कुछ अपना नया ही कर रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो वर्तमान के साथ साथ इतिहास की भी पूरी पूरी जानकारी रखना आज की युवा पीढ़ी की जिम्मेदारी है और सत्यमेव जयते के इस संदेश के साथ स्वतंत्रता दिवस पर हमारी कोशिश थी कि संविधान की कहानी, इस एम्बलम के निर्माण की कहानी कैसे इंदौर की सरजमी से जुड़ी है, जो कि अब देश की राजधानी दिल्ली तक भी पहुंच गई है। देखना लाजमी होगा कि क्या वाकई में इंदौर के इस सच्चे सपूत को सच्चा सम्मान आने वाले सालों में मिल पाता है। फिलहाल वीडियो जर्नलिस्ट अरुण यादव के साथ महेंद्र सिंह, MP NEWS इंदौर।